स्वागत है आप सभी का the fourth state news network में और मैं हूं रंजन भट्ट। आज से जम्मू कश्मीर में आयुष्मान भारत स्कीम के तहत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना और Jammu and Kashmir health scheme जो है उसकी रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुकी हैं, जो कि आप अपने नियरेस्ट कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर खुद को है रजिस्टर करवा सकते हो वहाँ पर जाकर। सबसे पहले अगर आपको इस स्कीम के बारे में मैं बता दूं तो इस स्कीम में आपको पाँच लाख का कवर जो है इंश्योरेंस कवर मिलता है पूरी फैमिली को साल भर के लिए। पर ईयर हर साल आपको इस स्कीम का जो है बेनिफिट उठा सकते हैं। हर साल में आपको हर साल पाँच लाख का आपको जो है इंश्योरेंस कवर मिलेगा पूरी फैमिली को। वहीं अगर इस स्कीम की एक और जो खास बात है वो इस प्रकार है कि आपकी फैमिली का साइज़ चाहे कैसा भी हो, छोटी फैमिली है बड़ी फैमिली है, उसका भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई भी फैमिली हो इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकती है। वहीं इस स्कीम के अंडर 218 पब्लिक और प्राइवेट हॉस्पिटल्स जो हैं वो एनरोल्ड हैं, वहाँ पर आप जाकर इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप बात करें इस स्कीम की एक और ख़ास बात की, तो आप देश भर में कहीं पर भी जाकर इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। पोर्टेबल पोर्टेबिलिटी है स्कीम में, आप कहीं पे भी जाकर, चाहे आप बेशक जम्मू कश्मीर में रजिस्टर करवा रहे हैं खुद को, तो लेकिन आप बाहर हैं कहीं पे, तो कहीं पे भी कुछ ऐसा कोई भी ऐसी वैसी दिक्कत हो, आप कहीं पे भी जो हॉस्पिटल रजिस्टर्ड होंगे वहाँ पर जाकर इस स्कीम का बेनिफिट उठा सकते हैं। वहीं अगर देखें तो इस स्कीम की एक और ख़ास बात मैं अगर आपको बता दूं तो कैशलेस जो है ये ये स्कीम में आप कैशलेस सर्विसेज का फ़ायदा उठा सकते हैं किसी भी प्राइवेट और पब्लिक हॉस्पिटल में जो कि इस स्कीम के अंडर लिस्टेड होगा। जिस प्रकार से हमने आपको बताया कि 218 हॉस्पिटल लिस्टेड हैं, तो उनमें से किसी भी एक हॉस्पिटल में जाके आप इन स्कीम्स का जो है फ़ायदा उठा सकते हैं, वो भी कैशलेस। आपको कैश देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप कार्ड के थ्रू भी जो है आपको कार्ड जो मिलेगा इसका उसके थ्रू भी आप पेमेंट कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें इस स्कीम में एनरोल करने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर्स के बारे में बोला गया है, तो ऐसे में सवाल उठता है कि कॉमन सर्विस सेंटर्स होंगे कहाँ पे, जो कि गवर्नमेंट द्वारा बताए नहीं गए हैं, बट फिर भी उसके लिए अलग से एक कॉन्टैक्ट नंबर जो है शेयर किया गया है। वो कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको बता देता हूँ, आप नोट डाउन कर लीजिए। कॉन्टैक्ट नंबर्स कुछ इस प्रकार हैं, one eight double zero two double three five zero triple five four. फिर से एक बारी मैं आप नंबर रिपीट कर दूंगा, one eight double zero two double three five zero triple five four. दूसरा नंबर भी मैं आपको बता देता हूं, दूसरा नंबर नंबर भी आप नोट कर लीजिए, one eight double zero two double three five one four triple five. एक बारी फिर से मैं दूसरा नंबर रिपीट कर देता हूँ, one eight double zero two double three five one four triple five. जी हाँ, ये दो नंबर्स हैं जहाँ पे आप कॉल करके अपने नज़दीकी सर्विस सेंटर का पता करवा सकते हैं कि आपके नज़दीक में कौन सा सर्विस सेंटर ऐसा है जहाँ पे आप जाके खुद का रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अगर बात करें इस स्कीम की तो इस स्कीम से जम्मू कश्मीर के लोगों को बहुत फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि अगर बात करें प्राइवेट हॉस्पिटल्स की तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स के खर्चे के बारे में हम सभी जानते हैं कि वहाँ का खर्चा लाखों में आता है। तो ऐसे में जो लोग प्राइवेट हॉस्पिटल्स में सर्विसेज को अफोर्ड नहीं कर सकते थे, इस स्कीम के थ्रू वो लोग भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जो है जाना अफोर्ड कर पाएंगे, वहाँ पर जो सर्विसेज हैं उनका फ़ायदा ले पाएंगे इस स्कीम के थ्रू। तो आप भी जाइए, खुद को एनरोल करवाइए और स्कीम का बेनिफिट उठाइए, क्योंकि बेनिफिशियल स्कीम है, बहुत अच्छी स्कीम है। अगर बात करें जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट की तो कहीं ना कहीं अब लग रहा है जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट भी लोगों के प्रति थोड़ा सा खुल रही है और लोगों के बारे में सोचना शुरू हो चुकी है, क्योंकि इस प्रकार से स्कीम्स निकालना बहुत एक अच्छा कदम है जो गवर्नमेंट की तरफ से उठाया गया है। तो कहीं ना कहीं अच्छे स्टेप्स अब गवर्नमेंट की तरफ से उठाए जा रहे हैं लोगों की भलाई को लेकर। बाकी आप बने रहें मेरे साथ the fourth estate news network पर। जय हिंद, धन्यवाद।